हेलो बच्चो कैसे हो तो आज हम पढ़ेंगे करेंट लूप एज ए मैंगनेटिक डाइपोल एन इट्स मैंगनेटिक डाइपोल मुमेंट असान सा टॉपिक है सिंपल सा टॉपिक है और बहुत जल्दी खतम करवा दूँगा और बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएग तो इस टॉपिक में आप देख रहे हैं दो पार्ट से पहला है करन्ट लू एज मैंगनेटिक डाइपोल तो इस से शुरुवात करवाते हैं करेंट लू एजए मैंगनेटिक डाइपोल मॉमेंट हम अभी मिटा देते हैं चिंता ना करो दोनों चीजे इसी लेक्चर में कवर हो जाएंगी तो भाई ये है हमारी स्टार्टिंग की हेडिंग अब मैंगनेटिक डाइपोल को समझने के लिए याद कर लेते हैं कि साब इलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता था था इसलिए क्योंकि आप इसे पड़ चुके हो तो यहां कौने में लिख लेते हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल याद है बच्चो आपको नहीं याद है तो देखो इलेक्टriक डाइपॉल में दो चार्जे वोते थे, एक माइनस एक प्लस एकूर्ब, दोनो चार्जे का मेंगनिट्यूट सेम होता था लेकिन अपजिट नेचर के होते थे, 1-1+, magnitude, same, उन दोनों के बीच की कुछ दूरी होती थी, सही है, ये इन दोनों के बीच की दूरी का center, एक चार्ट से दूरी अगर L है, तो दूसरे चार्ट से भी दूरी L होती थी, अरे भाई, center है, तो equal distance होगा, तो ये distance कितना हो जाएगा, 2L, ये तो class 3rd का बच्चा भी बता देगा, तो ये होता था हमारा electric dipole, और electric dipole moment क्या होता था, electric dipole moment, यहीं से हम बुनियाद रखेंगे, magnetic dipole moment की, वो होता था, P, P से denote करते थे, Q into क्या 2L, यानि current का magnitude multiplied by the distance between the two currents, यह याद आ गया, very good, बहुत बढ़िया, और electric dipole moment एक vector quantity होती थी, कैसी होती थी, vector quantity, vector quantity यानि magnitude भी होगा, और direction भी होगा, magnitude कैसे निकलेगा, charge को distance से multiply कर दो, magnitude निकल गया, direction क्या होगी, direction होती थी, minus charge to plus charge, यह होती थी, electric dipole moment की direction, direction यहाँ लिखलो, minus q, 2 plus q, यह आपको याद था, और मैंने revision करा दिया, तो बच्चों, अब हम बात करते हैं, magnetic dipole की, ठीक, लिख लेते हैं थाब, magnetic dipole, और इसके लिए हम बनाएंगे एक bar magnet, यह है आपकी bar magnet, यह इसका north pole, और यह south pole, यह हो गया, magnet का center, यह distance है L, और यह भी distance है L, means, north pole से center की दूरी L, south pole से center की दूरी L, तो total length of the bar magnet क्या हो गया, 2L, ठीक है, यह क्या है, bar magnet, तो यह bar magnet, magnetic dipole बना रही है, जैसे कि दो charges, electric dipole बना रहे हैं, तो एक bar magnet, magnetic dipole बना रही है, क्योंकि इसके एक तफ north pole होता है, दूसरी तरफ south pole, अब यहां हमने electric dipole moment निकाला था, अब यहां निकालेंगे magnetic dipole moment, magnetic dipole moment, सही है बच्चों, अब इससे निकालेंगे हम, magnetic dipole moment को हम डिनोट करते हैं, capital M से, ठीक है, यह हो गया हमारा magnetic dipole moment, और इसको निकालते हैं हम, small m into 2L, small m into 2L, अब यह small m क्या चीज़ है, small m होता है pole strength, pole strength, pole strength का अर्थ हुआ, किसी भी magnet की, के poles की कितनी ताकत होती है, कितने strength होती है, तो जितनी poles की strength होती है, उतनी ही उस magnet की strength होती है, भाई pole strength ज्यादा, तो magnet में ज्यादा ताकत, तो इसे हम magnetic strength भी बोलते हैं, क्या बोलते है, magnetic strength, और 2L तो आपको पता ही है, distance between the two poles of the bar magnet, एक चीज़ बच्चों आपको याद दिला दूँ, जो आपने class 10 में भी पढ़ी होगी, हमने इस magnet को मानलों बीच में से काट दिया, ये काट दिया हमने बीच में से, तो ये दो pieces हो गए, इस तरीके से, ये है एक piece, और ये है दूसरा piece, तो ये अगर north pole है, और ये south pole है, तो ये दोनों pieces अपने आपने एक magnet की तरह behave करेंगे, ये दो आधी magnet बन जाएंगी, यानि ये north है, तो ये इसका south हो जाएगा, और ये north, ठेक है, बीच में से काटा, दो magnet बन गई, इन दोनों को बीच में से काटोगे, चार magnet बन जाएंगी, इस तरीके से हैं, यानि हर magnet का अपना north pole होगा, और south pole होगा, और जब हर magnet का अपना north और south pole होगा, तो हर magnet का अपना magnetic dipole होगा, इसका अलग magnetic dipole, इसका अलग, और हर magnet का अपना magnetic dipole moment भी होगा, m into 2l, आ गई ये बात समझ में, अब जब आदा आदा काट दिया, तो ये length reduce हो गई, ठीक, ये बात समझ में आ गई आपके, चलो बहुत बढ़िया, तो अब बच्चों हमारे सामने एक प्रश्न है, वो ये है, कि ये current loop, magnetic dipole की तरह क्यों behave करता है, भाई, magnetic dipole तो बार magnet से बनता है, क्योंकि उसमें north pole और south pole होते हैं, अब ये current loop, क्यों magnetic dipole की तरह behave करेगा, इसका मतलब current loop, एक बार magnet में convert हो जाता है, ठीक, और जब वो बार magnet में convert होता तो, इसका मतलब उसमें एक north pole भी होता है, और उसके opposite एक south pole होता है, अब ऐसा कैसे होता है, इस चीज़ को समझ लेते हैं, सही है, तो main topic पर आगए, current loop as a magnetic dipole moment, इसे रब कर देते हैं, आपने note करी लिया होगा, सबसे पहले एक बार magnet बना लेते हैं, हमें पता है, बार magnet में magnetic lines not to south होती है, ठीक, धियान में रखना है यह बात, और यहां धियान से देखो, यह है हमारी magnet, छोटी magnet बनाई है, यह है north pole, यह है south pole, magnetic lines कैसी होती हैं, north से निकली, south में गई, यह देखो, south में गई, north से निकल लेए न, इसलिए arrow इदर, south में गई, इसलिए arrow अंदर, north से निकली, south में गई, north से arrow बाहर, south में arrow अंदर, दो और बना लें, north से निकली, south में गई, अरे यह तो गलत बन गई, यह गई, यह south में गई, south में arrow बाहर, नहीं, अंदर, अंदर, north में यह, north से निकली, south में गई, नौर्ट से निकली यानि एरो भाग, साउथ के अंदर गई यानि एरो अंदर, सही है यह तो पता ही है आप लोगों को, तो हम बना लेते हैं एक current carrying loop, जिसमें की current anti-clockwise direction में flow करता है, किस direction में flow करता है बच्चों, anti-clockwise, जरूरी थोड़ी है anti-clockwise, clockwise भी flow करता है, लेकिन हम flow करवाएंगे anti-clockwise direction में, आई, anti-clockwise, आई, anti-clockwise, कौन आई, current की direction आई, अब हमें magnetic field निकालना है, center पे, center में magnetic field की direction निकालना है, उसके लिए हम क्या use करते हैं, right hand palm rule, लिख दें, right hand palm rule, right hand मतलब सीदा हाथ, palm माने, हते ली, अगर इस loop की बात करें, तो यह देखो, current की यह direction हो गई, thumb की तरफ, finger ले आई, center की तरफ, क्योंकि यहाँ पर magnetic field की direction निकालना है, और magnetic field की direction हुई, यह, सही है, तो हमारे magnetic field की direction हो गई, यह, b, this is the word, magnetic field direction, और magnetic field lines, अगर हम बनाएं तो वो ऐसे बनेंगी, यह, और यह, बना देते हैं तसल्ली से, यह गई, यह, यह देखो, यह, एक और बना देते हैं, ज्यादा नहीं बनाएंगे, ठीक, यह होगी magnetic field lines की direction, अगर आप यह मान लो, मान के लो, आप imagine करो, यह जो coil है, थोड़ी सी थिक है, ठीक, यह coil कैसी है, थोड़ी सी थिक है, और इसमें ऐसे current flow कर रहा है, anti-clockwise direction में, यह, देख रहे हैं ना यह, यह है वो coil, सैलो टेप मैंने यह, पेपर टेप यूज़ कर रहा हूँ, इसे coil मान के, और यह थोड़ा सा थिक है, यह, तो magnetic field lines की direction कैसी है, यह, देख रहे हो vector, यह है हमारा vector, current ऐसे flow कर रहा है, anti-clockwise, magnetic field lines की direction यह है, अगर आप इसमें भी लगाओगे, तो देखो, यह current की direction, और उंगलियां center की तरफ, और magnetic field की direction यह, ऊपर की तरफ, ऐसे अगर हो, आपकी coil तो, current anti-clockwise flow कर रहा है, यह current की direction, center में magnetic field की direction निकाल नहीं है, finger इस तरफ, center की तरफ, यह current की direction, magnetic field की direction क्या, थम के perpendicular, यानि यह, समद गए, अब आप देखो, मैं यह बात कर रहा था, यह अगर, एक coil है, और इसकी thickness इतनी है, तो, आप देखो, magnetic field ऐसे गई, उसकी direction यह, यहां से बाहर निकली, यानि, यह north की तरह है, यह direction, तो, यह हो गया north pole, और यह हो गया south, क्योंकि यह, magnetic field lines अंदर जा रही है, तो, अगर बात करें, तो, यह north, और यह south, देखो, यह north, और यह south, अब यह bar magnet की तरह behave करने लगा, यह है bar magnet, अब आपको बात समझ में आ गई होगी, कि यह जो loop है, यह bar magnet की तरह behave कर रहा है, थेक है, जिसका north pole उपर है, और south pole नीचे है, यह बात आपको clear, यह मिटा देते हैं, तो देखा आपने, जब एक current carrying loop bar magnet की तरह behave कर रहा है, तो उसमें magnetic dipole moment बनेगा, ठीक, क्या बनेगा magnetic dipole moment, यह बात important है, इसे हम लिख लेते हैं, therefore current carrying loop dá υख बहाे अ बार मास्त, बार मास्त, बार मगनेट लेगा है, iख का बार बार मानेट, लेख बार मानेट, dipole moment, magnetic dipole moment, which is given by, which is given by, M is equal to I into A, M is equal to I into A, I क्या है, current flowing through the coil, और A क्या है, इस coil का area, आ गई ये बात समझ में, इस formula से, magnetic dipole moment की, का magnitude निकल जाता है, लेकिन magnetic dipole moment, एक vector quantity है, इसकी direction भी निकालनी जरूरी है, यानि current carrying loop में, magnetic dipole moment की direction क्या होगी, ये भी तो पता होना जरूरी है, because it is a vector quantity, magnitude तो पता लग गया, अब direction कैसे निकलेगी, ये बताएंगे, बहुत असान तरीका है, ठीक है, पहले ये note down कर लो आप, कर लो, तो भच्चों ये तो हम पढ़ी रहे हैं, current loop ऐसे magnetic dipole, ये हमें समझ में आ गया, हमने लिख दिया, अब इसी से हम आगे आ गये हैं, magnetic dipole moment, तो यहीं पर याद लिख दो, and, it's magnetic dipole moment, अब हमारा topic पूरा होगा, चलो भई, तो ये तो हमने सीख लिया, कि अगर magnitude निकालना हो, magnetic dipole moment का, तो current को multiply कर दो, area vector से, direction की बात करते हैं, direction निकालने का, एक बड़ा असान सा तरीका बताएंगे, ठीक, तो हमारा उद्देश है, to find the direction of M, M यानि, magnetic dipole moment, किसी-किसी बुक में ये, mu से denote किया गया है, सही है, देखो, इसका पहला step, curl your finger, in the direction of current, ये भी एक तरीके का right hand rule है, right hand, सीदे हाथ से ये काम करना है, आपको, ठीक, from your right hand, left hand से मत कर ले न, सिर्फ right hand से ये काम करना है, बच्चो, curl your finger in the direction of current, enter, तो, thumb, M, is along the direction of thumb, भाई, ये है आपका तरीका, finger नहीं, fingers, सारे उंगलियों को curl करना है, अब आप देखो, ये है आपकी एक coil, anti-clockwise इसमें current flow कर रहा है, I, चलो साब बना लेते हैं, I, तो magnetic dipole moment की direction क्या होगी, magnetic dipole moment perpendicular to the area होता है, अब इसकी direction क्या होगी, देखो, current कैसे जा रहा है, ऐसे, फिर द्यान से देखो, current कैसे जा रहा है, ऐसे, तो thumb बहार की तरव, perpendicular to the board, outward, तो magnetic dipole moment होगी है, ये, समझ गए, अब आप देखो, थोड़ा सा वैसा बनाते हैं, ये, current I, current I, current I, current I, current कैसे जा रहा है, देखो, ये ऐसे जा रहा है, ऐसे, आप इस चीज़ को इससे समझो, मैंने कॉयल ऐसे दिखाई है, ऐसे, इस तरीके देखाई है बच्चो कॉयल, और current ऐसे फ्लो कर रहा है, current ऐसे फ्लो कर रहा है, current ऐसे, magnetic dipole moment उपर, यानि, ये हो गई, M की direction, ये हो गई, M की direction, सई, और दिखाएं, चलो, मालो, चलो यहाँ देखते हैं, छोटा सा लूप बनाएंगे, ये है loop, और current फ्लो कर रहा है, ऐसे, ये है, ये, ये तो वही direction हो गई, चलो इसे रब कर देते हैं, कांगे डिस्टर, ये तो same direction हो गई न, इससे आपको कहां आननाने वाला है, रुगो बच्चा एक विनट, ये ऐसे, ऐसे, ये है current की direction, कैसी होई ये, clockwise, तो आप ये देखो, इस तरीके से बनाया है, clockwise, तो right hand, curl करोगे, ऐसे, clockwise, ऐसे, इस तरीके से current फ्लो कर रहा है, clockwise, ऐसे, direction, ऐसे, समझ गए, downward, ये, ये हो गई, magnetic dipole moment की direction, बस ये दो बात हैं, याद रखो, direction निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगी, magnetic dipole moment की, और इस से आप निकाल सकते हो, magnitude, तो बच्चों ये एक numerical लिख दिया है, magnetic dipole moment पे, समय बचाने के लिए, fast forward technique से लिखा है, तो ये question है, a current of 10 milliampere is flowing through a rectangular coil in an anti-clockwise direction, ये anti-clockwise direction है, as shown in figure, determine the magnitude and direction of magnetic dipole moment, तो ये आपकी एक rectangular coil है, इसकी dimensions दे रखी है, 2, 2 meter और ये है 1 meter, I current flow कर रहा है, anti-clockwise direction में, और I का magnitude दे रखा है, कितना दे रखा है, 10 milliampere, magnetic dipole moment निकालना है, solution, तो magnetic dipole moment होता है, M, जो की vector quantity है, it is multiplication of current and area, area भी vector quantity होती है, तो इस formula से magnitude निकाल लेंगे, current कितना है, 10 milliampere, इसको ampere में convert कर दोगे, तो 10 into 10 to the power minus 3 ampere, which is 10 to the power minus 2 ampere, area, A is area, यह होगा, 2 into 1 meter, 2 meter into 1 meter, which is equal to 2 meter square, this is your area, तो यहाँ पर आपका M आ जाएगा, आई, आई की value रगदो, 10 to the power minus 2, इंटू, एरिया की value रगदो, तो यह आ जाएगा, 2 into 10 to the power minus 2, ampere meter square, यह unit होगी, ठीक है बच्चो, अब M vector quantity है, यह समझी चुके हैं, तो direction बताना भी important है, और direction कैसे होगी, भाई, current की direction में, fingers को curl करो, और जिस direction में थम होगा, वो M की direction, तो देखो, current ऐसे जा रहा है, यह, ऐसे flow कर रहा है current, तो अगर हम curl करें, तो thumb vertically outward है, यानि positive Z direction में, positive Z यह है न, तो M भी यह है, vertically outward, तो direction of M, direction of M, यह हो जाएगी, plus Z, so this is your answer, ठीक है बच्चो, तो आपने concept भी समझ लिया, magnetic dipole movement का, एक numerical भी कर लिया, note down कर लो, मैं screen के आगे से हट रहा हूँ, ठीक, तो बाई, इस lecture के लिए, see you, all the best, ऍृप्वारा, लिए, एक बादी कि लिए enगे,